देख सकते हैं कि हम दाहा नदी पूल पे खड़े हैं और यहाँ पे आज भागपा माले ने इस पूल पे महाधरना का आयोजन किया था लेकिन हम उस पे बात चित बात में करेंगे पूल के बंद हो जाने से बहुत सारे लोगों को काफी दिकत का सामना करना पड़ रहा है बता कि समस्या हो रही है देखि हम लोग दिली से हैं हम उत्रे कहां पे हैं सीवान से और यह हमें लगा कि यहां से ट्राफिक बहुत इतना ट्राफिक इतना मतब की अंकंट्रोल है कहां जाना है आपको हमें जाना है गोपाल का जाना है तो इतनी सारी समस्या अभी सरकार को या ज जत्रा है कि बहुत जल्द जिस समय दरार आया था और उस समय रास्ते को बंद किया गया था कहा गया था दो तीन दिनों में इस पर बैकल पिक में उस्ता बना दी जाएगी लेकिन आज तीन महिने से जादा का वक्त बित किया अभी तक कुछ नहीं हो रहा है आपको तो पहले हम धन्यबाद देंगे आपके चैनल को या अपने इस मुद्दा को बहुत गंविरता से लिया और हमें मतलब कि आपने बोलने का मोका दिया पहली बात यह है कि पहले जितने भी यहां पर जो भी मीडिया कर्मी भाई है इनको बुड़ा बुलंदी से आवाज सभी लोग अपने में मस्त हैं उनको जनता से कोई मतलब नहीं है पर अपनी चुनावी सब्सक्राइब करें नहीं हो पाएगी तो अभी पूल के लिए आपको नहीं लगता कि कुछ दोस्तों मेरी है सबसे बड़े दोस्तों हम तमाम जनता के हैं कि हम लोग ऐसा नेता भी नहीं चुन रहे हैं कि जिस पर ध्यान दे यहां कि कोई भी अगर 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 पर करते व अगर बवस्ता नहीं हो पाएगी तो फिर यहां बहुत बड़े धारना होगा आप कहा से आ रहा हैं मैं तो दिली से आ रहा हूं चट को लेकर करके आ रहा हूं यह सबसे बड़ी बात है कि जो चट महापर्व है वो पूरे बिहार का सबसे बड़ा तेवार है और जितने लो जो तकलिफों का सामना करना पड़ता है वो उसकी जितनी चर्चा की जाए शिवान के लाइफ लाइन कहे जाने वाले दाहा नदी पूल की जो हालात है वो आप देख सकते हैं कि जब हमारे कैमरा मैन दाहा नदी पूल पर आज पहुँचे तो वहां पे हालात क्या है जिला प्रसाशन ने पिछले तीन महिना पहले जब पूल पर क्रेक आया था तो रास्ते को बंद कर दिया गया था शिर्फ पैदल लोग आने जाने के लिए उनको खोला गया था लेकिन और प्रसाशन ने उस समय कहा था कि बहुत जल्द इसकी बैकल्पिक ब्यवस्था बना ली जाएगी लेकिन आज तक कोई ब्यवस्था नहीं वनी और जिला प्रसाशन ने पूरे पूल को बैरिकेट करके और रास्ते को बंद कर दिया था लेकिन जैसे जैसे पर्व तेवारों का मौसम शुरू हुआ आज से तीन दिन के बाद दिवाली है और उसके बाद से छट महापर्व लेकिन देखिए कि किस तरह से आज आज जी जा करके जो अस्थानिये लोग हैं किस तरह से अपनी मोटर साइकिल को लेकर के पूल पर चड़ रहा हैं कोई बड़ी दुरघटना भी हो सकती है गाड़ी गिर भी सकती है घायल भी हो सकता है लोग लेकिन प्रसाशन की बेरुखी के कारण आज ये लोग कानून को अपने हाथ में लेने के लिए मजबूर हैं और देखिए कि कतार लगी है मोटरसाइकल की इतने सारे लोग इतनी सारी मोटरसाइकल पूल पर जा रही है और आप ही रही है तो ऐसा प्रतीत हो है कि प्रसासन नाम की कोई चीज नहीं है प्रसासन यहां पे बिल्कुल आपको कहीं दिखाई नहीं दे रहा है जो लोग जिनकी जरूरत है और देखें कि किस तरह से यहां पे रास्ते को अमरुद्ध किया गया है लोहे जो गाटर रखे गए हैं लेकि उसके बावजुद जो मोटर साइकिल आप देख सकते हैं कि दाहा नदी पूल की क्या हालत है और जिला प्रसासन के बेरुखी की कारण यहां पे लोग अपने जान को जो खिम में डाल करके और किस तरह से पूल पे चड़ रहा हैं पूल पे आ रहा हैं जा रहा हैं जिला प्रसासन को गंभिरता से इस पर विचार करना चाहिए था कि अगर पूल उतना डैमेज नहीं है यहां पे सवाल यह उठता है कि अगर पूल डैमेज है तो यह सारी मोटर साइकिल पूल पर कैसे पार कर रही है और अगर वाकई इनके पार होने से कोई दिक्कत नहीं है तो प्रसाखशन को चाहिए कि कम से कम मोटर साइकिल और साइकिल और पैदल के लिए जो यह लाइफ लाइन जो है सहर का उसे ब्योस्था कर देता तो आज जो महापर्व छट महापर्व है दिवाली है उससे बड़ी रहात होती यह तो आम लोग है जो बिल्कुल ठीक हैं स्वस्थ हैं लेकिन उस समय बड़ी हालात खराब हो जाता है जब कोई मरीज को ले करके आना पड़ता है और मरीज को तुरंत होस्पिटल में उसे इलाज के लिए भेजने की ज़रूरत है लेकिन पूल के बैरिकेटिंग हो जाने से लगबग आठ किलो म मिठर का एक चकर रेना पड़ता है तो उसमें जान भी जा सकती है यह भी रिस्क है लेकिन सवाल यह उठता है कि अगर पूल डैमेज है तो इतने सारे लोग इस पूल को पार कर रहे हैं और पूल कहीं कोई दिकत नहीं हो रहा है तो जिला प्रसाशन को भी चाहिए कि इस हा थोस निर्णाय ले या तो फिर बैकलपिक ब्योस्ता की जो बात हुई थी उसको पूरा किया जाए पीपा पूल बनाने की बात हुई थी उसे पूरा किया जाए और नहीं तो इसी पूल पर जो पूल के अलदर जो तीन पाया है जिसमें एक पाया डैमेज है दो पाया ठीक ह उसको बैरिकेटिंग करके कम से कम लोगों को जो आने जाने का रास्ता है वो किलियर किया जाना बहुत जरूरी है सरिफ यह कह देने से कि हम बैकलफिक बैस्था करेंगे यह उससे उनकी जिम्मेवारी पूरी नहीं है क्रभों कर के भी चया जाने हो बाहती हो यह ला हाँने से लिम्मेश कस्तो nat varsले हो से भी करता है जाने कि जिम्माना का बाहती है जह मुझा जब तक करता है सर इनकी जए होगों कि आने यह उनकी झाला